ग्यान एकशर्टार मुझानिस पश्रुक् 거야andra आप अटैनेस बना लू और अटैनेस राने का प्रोसेस आप सभी बांचे को पता है बस के अगर अटैनेस बनाईए फिर हम लोग आज की प्राइस श्रूर करें सभी बच्चों का attendance बन क्या होगा तो सभी बच्चे EVS की नोट बुक करेंगे नोट बुक इसलिए कि आज हम लोग देखे चैप्टर मैंने नहीं लिखा है क्योंकि इस जो पेज नमबर मैंने लिखा पेज नमबर फिफर पेज्वाट वी ओके आर और और ओ मतलब नमबर डैने लिखे नवव तयरदी आज हम इसे करेंगे तो वो जो डैप अथरफ़ प्लेट ऊप्लांट और पाट्स ऊप्लांट है उस चैप्र शञेटेव से क्यो अब प्लांट से लेकर चैप्टर याना 26 तक रिलेटेड है यानि के टाइप्स प्लांट चैप्टर 21 से चैप्टर 26 यह पूरे चैप्टर से कोश्चन है तो इसलिए मैंने चैप्टर ना लिखकर मैंने क्या लिखा डारेक्ट पेश जंबर तो आप सब्सक्राइब्स की और उनलाइन क्लास में जो आप बिस तक पर आएन देर पेश ब करने को हैं तो जिन के पास किताबे नहीं ऑफने किताबे नहीं हैं और हां on-line class में जो आपको पर बैलेश बोस्लाप करेंने में मारे हैं फिन प्रिजेंट रहना है तो यह नहीं समझिए कि प्रिजेंट रहना मतलब एटेंटनेस बनाओ और ओफलाइन हो जाओ मतलब कि आपका जो क्लास का वीडियो उसको मत देखो ऐसा नहीं आपकी क्लास की वीडियो जितनी भी देर की दूद होती है उतना पूरा देर तक आपको वीडियो देखना है और वीडियो के दौरान आपके टीचर्स आपको जो भी बोलते हैं वो सारा काम आपको करना है जैसे बुक को पेंट करने को, नोटबुक को पेंट करने को, बोड़के से नोट करने को, साइलेंट रहने को, मेरी तरफ ध्यान से देखने को, बातों को समझने को, ये सारी बाते आपको फॉलो करने हैं तो आपको present रहना है जो बच्चे present नहीं रहते हैं और आप लोग present रहते हो तो आप लोग दूसरे बच्चे को present रहने के लिए बुला करो और जिनके पास किताबे नहीं है वो बच्चे अपने किताबे खरिदबा लें तो इन छोड़ी छोड़ी बातों पर ध्यान देंगे ज तो सबी बच्चों का EBS का notebook open हो गया अब आपको क्या करना है तो EBS की notebook open करने के बाद आपको ये देखना है कि लिखेवे page में अगर तीन से जादा line बच रही है तो आपको उस page का इस्तमाल करना है और जिनके notebook में लिखेवे page में तीन या उससे कम line है तो वो बच्चे new page का इस्तमाल करेंगे के लिए half page वाले बच्चे क्या करेंगे तो जो चीज लिखा हुआ है उसके नीचे scale की help से line खीश देंगे उसके बाद एक line में date, chapter, remember, दूसरे line में heading और दूसरे line से लिखना शूर कर दीजगा चैक्टर की जगा पर page number लिख दी जगा ओके और जिनका new page है वो बच्चे क्या करेंगे तो date, page number और remember, note book में सब से उपर, first line में heading और second line से लिखना शूर कर देंगे के लिए तो चलिए हम लिखना शूर कराते है question number, पहले तो आपको revision time मिखना आना है, r-e-b-i-s-i-o-n, revision time और remember अब है question number a, जो क्या है ask and answer ask and answer, पूछो और उतर दो चलिए मैं एक एक करके कोशना लिखनी हूँ, उसका आनसर भी लिखते जाऊँगे, फिर समझाते आपको जाऊँगे जब मैं लिखू, तो सभी बच्चे गोट पे से नोट करें, और जब मैं समझाँँ, और बच्चों को बोलूँ कि इधर देखिए, तो आप लिखना बन करके मेरी तरफ देखकर मेरी बातों को समझें, ओके? नो फुर्स कोशन है, ने ने मा वरी टाई नी रेट गलर्ड रेट गलर्ड रेट गलर्ड डूँट बहुत नेम अबेली टाइनी रेड कलड हो गिलेट नाम बताना है उबेल से एक फलका जो बहुत ही वेली टाइनी टाइनी मिस छोटा small miss छोटा होता है अगर हम tiny का इस्थमार कर रहे हैं तो बहुत छोटा या पर very नहीं पर लगता तो भी tiny का मीनिंगी होता है बहुत छोटा और very लगया कि मतलब बहुत छोटा जो red color fruit है fruit है यानि के लाल रंग का जो फल है जो बहुत छोटा होता है अगर नाम क्या है तो चलिए मांसा लिखते हैं cherry is a very tiny red colored smooth हमने संदेंस के साथ लिखा इसलिए संदेंस लिखा लेकिन नेम बताना आसान होगा लेकिन आप लोग अब क्लास वन में भी जाओ कि कुछ दिन के बाद अभी तो फिलाल UKG में हो लेकिन वन में जाईएगा तो वहाँ पे answer question रहेगा तो आप अभी से अगर sentence में ही परपाईएगा तो वहाँ पे sentence को परना और उसी याद करना मुश्किल हो जाएगा तो यहाँ पे मैंने इसलिए sentence में answer दिया मैं answer डारेक्ट वर्ड भी दे सकती थी कि ने वाँ वेरी ताइनी रेट प्रट को तुच्छे रही लेकिन उसी बोलना अच्छा लग रहा नहीं तो हम पुरत से आप तो पुछे ना तो हमरा answer है cherry is a very tiny red color fruit cherry जो होता है बहुती चोटा लाल रंग का फल होता है तो हमरा question है name a very tiny red color fruit बुला है बहुती चोटे लाल रंग का फरका नाम बताना है तो answer है cherry is a very tiny red color fruit cherry है जो कि बहुत चोटा होता है वो लाल रंग का फल होता है चोलिए अब second portion इती हूँ second portion है which which fruit comes in bunches answer बोला है which fruit comes in bunches bunch box bunch Mr. Guxha तो बोला है आप्र परशन परहे single नहीं राता गुछे में आता है तो मैं क्या लिक्कों के answer है reps igent इन बंचेस, P-U-N-C-H-E-S, Crab, Kong in Bunches, अंगूर गुच्चे में आता है, तो आपने अंगूर कभी देखा है, कभी भी पापा आपके अंगूर तो अकसर लाते होंगे आपके घर में, आपने देखा होगा ममी भी बजार जाती है, तो खरीद के लाती है चीजों को, तो इतना सारा होता है, कि हम उसे अगर तोड़े, तो एक ताइम पर अडाम से खा लेंगे, इतना होता है, तो हमारा कोशन था, which fruit comes in bunches, कौन सा अफ़ाल गुच्चे में आता है, तो हमारा आंसर है, Grabs come in bunches, अंगूर जो है गुच्चे में आता है, तो आपने देखा होगा मैं इसे बिल्कुल space नहीं है, तो मैं इसे white करूँगी, तब next question लिकूँगी, तो फिर से एक पर इसे समझा दू, तो white करूँगी, तो हमारा question है, name of very tiny, red color fruit, tiny का eye का kitty लूपर है, very tiny red color fruit, तो हमारा answer है, cherry is a very tiny, red color fruit, full stop, okay, तो आप सभी बच्चे कोशन ध्यान से लिखेंगे, question, यहाisol question 2 lines मैं आठ लाच, तो मैंने Do 1 line मी लिखा, यहाँ पर जगहा बच रिहाँ यहाँ इसे Similarly, next line में आठ लिखेंगे, तो answer जितना line मे लिखा कोन ओने से लिखा नेंक्स बीए कि उसके नीचे लिख्या अगर इसे पर हैं नीकर नही। यह तो और भॉषन है नही। अधाल सारी मोद्फ करें मै क्रेंद कुछनओ नहीं आपने कोशन नमबर थर्ड वो है विच फ्रूट विच फ्रूट इस प्रूट इस प्रूट दॉब किंग मैंने ये कोशन आपको पढ़ाया भी था जब मैंने हम लोग ने फ्रूट चैप्टर के बारे में बढ़ा था चैप्टर 25 में तो बहुत बुला था ना कि फलो का राजा फलो का राजा कौन सा फल ख्यालाता है तो येस आपने बढ़ा ही था चैप्टर मांसा लिखते हमें मैंगो मैंगो इस कोल्ट दर कींग ओफ किंग ओफ दा फ्रूट तो मारा आंसर क्या हो गया है मैंगो इस कोल्ट दा किंग ओफ दी फ्रूट आम को फलो का राजा कहा जाता है के लिए अब हम कोशिन नंबर फोर लिखेंगे नेम और जूसी फ्रूट कोशिन नंबर फोर बोला है नेम और जूसी फ्रूट बोला है कि एक ऐसे फल का नाम बताईए जो की जूसी फ्रूट है यानि के रस भड़ा फल है थे कि फल तो बहुत ऐसे होते हैं तो जादा तर फल तो रस भड़े होते ह् उप जादा तर इग्दम बुद वहला होता है तो समय क्या बोला currently नाम बताला है तो आपने फल खाया हुगा बहुत कुछ फल को मूह में रखते हैं तो वह पानी जासा जाता लाग्टाक तो प्रसप्ट बढ़ा लगता है तो हमें वैसे फल का नाम बताना हो है कर दो जो मूह में रखते साथ रस छोड़े मैं और ना अअग जी ई ओरेंज इस और जूसी जे यू आई सी जूसी फ्रूट तो मारा अंसर क्या हो जाएगा ओरेंज इस आ जूसी फ्रूट औरेंज जो है संत्रा है एक क्या है तो वह रसबड़ा फल है अपने औरेंज इस खाए है ना बहुत सारे तो कभी ओरेंज को जब भी जैसे यासे जो हम पिल अफ करते हैं यानि उसका चिलका हटाते हैं तो यह जोर से हमारे से दबा देंगे तो हमारे हाथों में इसका रस आ जाता था facultak थीडे हल्गे हातों से उसके छिलके को खार्यकों मुँझ रक से असके रेशा को भी हर्ट आते हैं तो आप देख रहे हैं, बोट पे नहीं जगा है, तो मैं इसे वाइप करके next question लिखाऊंगी, हला कि आपके page number 47 में, जो question number A है, उसमें बहुत सारा question है, तो बहुत सारा एक बार में मैं नहीं लिखाऊंगी, थोड़ा थोड़ा करके, ताकि आपको याद करने में आसानी हो, तो यहाँ पर question number 3 है, एक बार फिर से पढ़ दूँ, फिर वाइप करूँगी, which fruit is called the king of the fruits, तो हमार आसर है, mango is called the king of the fruits, आम को फलो का राजा कहा जाता है, कुछ number 4 है, नेमा juicy fruit, तो हमार आसर है, orange is a juicy fruit, अब है question number 5, वो है, विश्फूरूट, विश्फूरूट, विश्फूर रिक्रवार, रिकित्स बार आसर है, कि अ attending the supply of the milk? विश्फूरूटूट तो है, तो है, तो है दूब बार, दूब है दूब है, और दूब है, तो है, तो है लिको राओगी, या पर question कह रहा है Which fruit drink do you like the most आप कौन से फल का drink यानि कि कौन से फल का रस juice ज़्याद़ पीना पसंद करते हैं तो इस question का answer आप खुद ही लिखे कह रहा है Which fruit drink do you like the most कौन से फल का juice कौन से फल का रस आप ज़्याद़ पीना पसंद करते हैं जैसे फल हमनों खाते हैं, उसी तरीके सा हम जूस भी पीते हैं, ना, भले हम घर पे बनाई, या मार्केट से खड़ीत के लाई, है ना, या मार्केट में जाकर पीए, वो अलग मैटर करता है, तो यहां पर कोशन कर रहा है, कौन से फल का ड्रिंक, यानि कि कौन से फल का रस ज जादा पीना पसंद करते हो, या जादा पीते हो, तो बात है कि यह जादा पीते हैं, या जादा पसंद करते हैं, तो इस कोशन का अंसर आप खुद लिखेगा, जैसे कुछ लोग अनार का रस पीना पसंद करते हैं, कुछ लोग अपल का रस यानि कि जूस पीना पसंद करत तो इस तरीके से आपको इस प्रश्ण का उतर आपको खुदी देना है तो मैं इसका आंसर छोड़ दूँगी आप कोशिन नमबर 6 यानि कि नेक्स कोशिन वह लिखा रही हो क्या है वह नेम आप कि नेम आप कि लार्च प्रूट यानि Guard Force comment ऑनला है कि अर एक बड़े फ्रूट निम्त भांबर 1 यानि वह लार्च बड़ा लंबा और ऐसे फ्र्वाम बताना है तो आप बहुत सारा फ्रूट देखे बहुत ही चोटा लाल रंग के फल का ना बता ना तो जो बहुत ही चोटा होता है वह लाल रंग का होता है वह कौन होता है चेडी होता है तो इस तरीके से हमने लिखा उसे तरीके से आपने फल देखा होगा कोई बहुत चोटा है तो कोई बहुत बढ़ा होता है तो हम यहां प तो मारा आंसर हो जाएगा water million is a large fruit water million यानि कि तर्बूस एक बड़ा फल है और आप तर्बूस का भी नाम लिख सकते हो पापाया भी तो पापाया उससे थोड़ा चोटा होता है या बहुत बड़ा भी होता दे कि आजकल बड़ा होना या चोटा होना कोई यह मायने ने रखता आजकल तो एक बलब लोग खाद डाल देते हैं तो उसके जरीए है ना फल बड़े हो जाते हैं या सबजिया बड़ी हो जाती है लेकिन generally water million जो तर्बूस होता है वो बड़ा होता है jack fruit यानि के कठल वो भी बहुत बड़ा होता है तो आप जो भी लिखना चाहते हैं वो लि अंगुर लिखा जामुन वगर भी होते हैं लेकिन उन्हें हम तोर्की खा लेते हैं तो इस तरीके से आपको लिखना आता है जैसे हैं आप बला नेमा जूसी फ्रूट रस भाए फल बहुत सारे होते हैं तो मैंने वहां पर अनारंगी यहीं को औरेंज का नाम दिया आप द फल जैसे जैक फुरूट वगरा है उसका भी नेम लिख सकते हो तो आपको जो सही लग रहा है आप लिखो तो मैं कोशन नमबर सिक्स तक ही रहने दूंग इससे ज्यादा नहीं कराओगी तो यह जो कोशन नमबर फाइब फिर से पर दू इसका आंसर आपने खुद साट जिवी जैसे जांदा पेना पसंद करते हो तो जैसे मैं लेदूंगी the pineapple पाइनेपल के जूइस है उसी तरीक से आपको जिस फल का भी जूइस पसंद है ज्यादा पीना तो आप उस फल का नाम लिख सकते हो तो संटेने के साथ तो मैंने कैसे लिखा ताप पाइनेपल ड्रीक पाइनेपल का जो ड्रिंक है मैं बहुत पीना पसंद करती हूँ इस तरीके से तो आप कोशन नमबर फाइब है विच फुरो ड्रिंक डू यू लाइक दा मॉस्ट इसका अंसर आप खुद दीजिए खुद लिखे प्यूंकि आपको जो पसंद है बोलकिएगा कोशन नमबर फ्रूट तो बोला एक बड़े फ़ल का नाम हमें बताना है तो मारा आंसर हो जाएगा वाटर मिलन इस अ लार्ज फ्रूट वाटर मिलन यानि के तर्बूज एक बड़ा फल है तो हम यही तक रहने देते हैं इसमें तो कोशन ट्वैंटी वन है तो मैंने आज 6 कराया फिर डेली 5-5 कराऊंगी ताकि आप याद भी कर सको आपको याद करने में भी आसानी हो तो आ पेज नमबर 47 का कोशन नमबर A का मैंने कितना कोशन लिखाया लिखाया तो 6 है लेकिन मतलब 6 कोशन मैंने हम लोग ने टच किया है जिसका 5 आंसर मैंने दिया है एक आंसर आपको खुद ही लिखना है तो आपका हूंवक है रिमेंबर कोशन नमबर A और पेज नमबर 47 का मैं क्या देती हूँ, एक good habit tip देती हूँ, तो आज का हमारा good habit tip है, जो की safety rule भी है, वो ये है कि keep distance while watching television, जब आप television, यानि कि आप TV देखो, तो उससे दूरी बना के रखो, मतलब कि TV जब आपके घर में चल रहा है, और TV जहां पे भी है, जैसे कुछ पुराणे TV होते हैं, तो उनके लिए TV stand होता है, लेकिन आजकल तो LCD चलता है, तो वो वाल में fit होता है, दीवाल में fit रहता है, तो आपके घर में जो भी TV है, कहने का मतलब जब आप TV देख रहे हैं, और हम नस्दीक से देखते हैं, हमें TV नस्दीक से नहीं देखना है, हमें दूर रहे के देखना है, क्यों देखना है, क्योंकि अगर हम नस्दीक से देखेंगे, तो वो हमारे आखों पे बुरा असर डालता है, बैड इफिक डालता है, क्योंकि उसमें brightness होती है, clearing होती है, जो कि हमारे आखों की रोश्णी को damage करती है, हना बरबाद करती है, खतम करती है, कमजोर करती है, इसलिए हमें जब हम TV देखे, तो हमें उससे दूरी बना के रखनी चाहिए, तो आप सभी बच्चों को कौन सा good ability follow करना है, keep distance while watching television, television देखने के दौरान आपको दूरी बना के रखना है, आज के लिए इतना ही, thank you all.